बिग बॉस के विकंड के वार पर लगा एक नहीं दो कंटिस्टिंट को ये तगड़ा जटका सलमान खान ने किया डबल एविक्षन आखिर कौन कौन है वो कंटिस्टिंट जिने निकाला गया है घर से बेघर और क्यूं विवेन चाहत और अविनाश हो गए इमोशनल तो इस साथ आप भी बने रही है अंततक दोस्तो इस बार हो चुका है घर में मिडविक एविक्षन डबल एविक्षन कर दिया है सलमान खान ने एक कंटिस्टिंट नहीं दो दो कंटिस्टिंट को निकाल दिया है बिग बॉस के घर से बाहर और इसकी एक सबसे बड़ी वज़ाए क बिग बॉस खुद बखुद नाराज है अगर इतना खर्चा करने के बाद बड़े बड़े आर्टिस्ट लाए जाने के बाद भी शो में अगर टियार पी नहीं आ रही है तो मेकर्स कुछ बड़ा फैसला लेते हैं और ऐसा ही कुछ सलमान खान ने भी किया मिडविक में मु मुसकान को सबसे कम वोट आ रहे थे हलाकि मुसकान को घर वालों में अगर विवेन और चाहत को छोड़ दिया जाये तो सभी नहीं आरोप लगाया था कि मुसकान का एंगेजमेंट बहुत ही जादा कम है या फिर बहुत लो है मुसकान को गेम समझ में नहीं आ रहा है जिसक ये फैसला सुनाया गया कि मुसकान बामने को घर से बेघर किया जाता है सबसे ज़दा आसू अगर किसी के निकले तो वो थे विवेन दिसेना क्योंकि उन्होंने अपनी चोटी बहन माना था मुसकान को और चाहत पांडे के साथ काफी ज़दा क्लोज रही है मुसकान जिसके चलते चाहत और विवेन काफी ज़दा इमोशनल हो गए लेकिन सलमान खान यही नहीं रुके सलमान खान ने एक और एवेक्शन करके घर वालों को शौक्ट कर दिया और घर वालों की रजा मंदी से सलमान खान ने पूछा कि बताओ अब इन में से कौन लगता है सबसे भी आरूप लगा रहे हैं कि नायरा का जो सीन है वो बार बार बिग बॉस एडिट कर रहे हैं नायरा को घर से बेघर करने की एक बड़ी साजिश चल रही है कि अब सलमान खान ने बड़ा फैसला लिया और नायरा बेनर जी को भी घर से इविक्ट कर दिया है तो यह थी वो दो बड़े एलिमिनेशन जिसका बड़ा फैसला लिया गया है टी आर पी की कमी को देखते हुए सलमान खाने नायरा बेनर जी को भी घर से इविक्ट किया है हाला कि अगर देखा जाए तो शुरुआती दिनों से ही नायरा बेनर जी का बहुती कम कहीं न कहीं क्या ये डबल एविक्शन फैर था या फिर आपको लगता है कि जी नहीं इनके अलावा किसी और कंटेश्टिंट को शो से बेघर करना चाहिए था मैं जानना चाहूंगा आप सभी का ओपीनियन कमेंट बॉक्स में और इसी तरीके की वीडियो के लिए चैनल को किच्छू